तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास का non hindi पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, चैप्टर नंबर फाइव, फोर चैप्टर तक मैं आप लोग को पढ़ाकर स्टॉप की थी, बाल गोविंद भगत। चैप्टर नंबर फाइव पढ़ने वाले हैं। नाम है इस चैप्टर का hundru ka jalprapat। नाम सुनकर और पढ़कर आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा ये एकदम बकवास चैप्टर है, समझ में नहीं आएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो आप लोगों का सोच बिल्कुल गलत है। और मैं आप लोगों को हमेशा बताई हूँ कि डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर, किसी भी किताब को इसके खोल से नहीं आना, आंकना चाहिए। और मिर्ज़ा गालिब की ही भी शेर है कि गंदे लिबास से देख कर तू फैसला तू फैसला न कर, ये कौन सा दरख्त है फल बताएगा। तो सबसे पहले आप लोग पढ़िए और तब आप लोग लास्ट में डिसाइड कीजिएगा। चलिए, hundru ka jalprapat इस चैप्टर के लेखक जो है ना वो है कामता प्रसाद सिंह काम। काम लास्ट में लगा दिया गया है, लेकिन इतना ही याद रखिएगा, कामता प्रसाद सिंह। ठीक है, hundru ka jalprapat नाम के चैप्टर के राइटर कामता प्रसाद सिंह काम लेखक है। लेखक को उर्दू में कहा जाता है मुसन्निफ। मैं आप लोग को बताई भी हूँ, उर्दू आप लोग पढ़ते ही हैं तो उर्दू का क्लास होता है वहाँ पर आप लोग को बहुत बार बताई हूँ। चलिए, तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, और एक एक करके जितना भी मैं आप लोगों को बुक लेकर और सारा एक एक लाइन पढ़कर अर्थ समझाऊंगी ताकि एक भी पॉइंट छूटे ना। ठीक है, तो स्टार्टिंग में आप लोग वीडियो को लाइक शेयर वगैरह ज़रूर कर दें जितना ज़्यादा हो सके। कॉन्टैक्ट में आप लोग के जितने भी लोग हैं चाहो तो आप शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा दें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। नोटिफिकेशन बेल कर दबा लेना है। चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को पढ़कर और समझाती हूँ। ये मैं बुक ले ली हूँ आप लोगों का, चैप्टर नंबर फाइव भी निकाल चुकी हूँ मैं। और ये चैप्टर क्या है याद रखिएगा, यात्रा वृत्तांत है। बगल में मैं लिख दे रही हूँ क्या है ये, एक यात्रा वृत्तांत है। यात्रा वृत्तांत किसे कहते हैं? यात्रा वृत्तांत को ना उर्दू में कहा जाता है सफ़रनामा। यानी कि जब पहले के ज़माने में लेखक कहीं किसी जगह पर घूमने के लिए जाते थे ना, पर्यटन करने के लिए जाते थे पर्यटक स्थल पर, ठीक है, तो जो जगह उनको अच्छा लगता था वहाँ की सुंदरता वह उस जगह के बारे में लिख कर बता दिया करते थे, उस जगह का दृश्य लिख कर प्रदर्शित कर देते थे। तो उस लिखे हुए को कहा जाता था यात्रा वृत्तांत और उर्दू में कहा जाता था सफ़रनामा। ठीक है, तो पहले के ज़माने में मोबाइल तो था नहीं, अभी हम लोग कहीं घूमने के लिए जाते हैं, कहीं पर भी हम लोग जाते हैं, ठीक है, तो मोबाइल साथ में रहता है, याद के तौर पर हम लोग वहाँ का फ़ोटो खींच लेते हैं, जहाँ जहाँ जाते हैं फ़ोटो खींच लेते हैं, ठीक है, सेल्फी वगैरह ले लेते हैं, वीडियोज़ बना लेते हैं, शॉर्ट्स बना लेते हैं। लेकिन पहले के ज़माने में मोबाइल तो था नहीं, तो लेखक जहाँ भी जाते थे उस जगह के बारे में लिख दिया करते थे। पहले के ज़माने में वाकई में लेखक लिखा करते थे, कुछ किसी भी चीज़ के बारे में लिखते थे ना, तो लिखने का उनका अंदाज़ ऐसा होता था कि जब उसको पढ़ो ना तो ख्यालों की दुनिया में इंसान खो जाता था। उसी तरह ये भी एक चैप्टर क्या है, यात्रा वृत्तांत है। कामसा, कामता प्रसाद सिंह गए थे hundru ka jalprapat देखने के लिए और वहीं के दृश्य को लिखकर प्रदर्शित किए हैं इस चैप्टर में। चलिए समझते हैं और प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं आप लोगों को अर्थ बताती हूँ। सामान्यतः यात्रा वृत्तांत में पारंपरिक रूप से महत्वपूर्ण धार्मिक संस्थानों, धार्मिक और सांस्कृतिक संस्थानों का वर्णन किया जाता है। यात्रा वृत्तांत में धार्मिक और सांस्कृतिक स्थानों यानी कि जगहों का वर्णन किया जाता है, उसके बारे में लिख कर बताया जाता है। और ये जो हुंडरू का जलप्रपात है ये आदिवासी संस्कृति की विशिष्टता को उभारने वाला यात्रा वृत्तांत है। ये जो यात्रा वृत्तांत है इसमें किस चीज़ की विशिष्टता है, तो आदिवासी संस्कृति की विशिष्टता इसमें उभर कर सामने आई है। अगर यहाँ पर ऑब्जेक्टिव पूछ देता है तो आप लोग क्या लगाएंगे, क्वेश्चन पूछेगा कि hundroo ka jalprapat किसकी विशिष्ट किसकी विशिष्टता को उभारता है, ऑप्शन में दिया रहेगा आदिवासी संस्कृति, उसको टिक कर दीजिएगा। ठीक है, पहाड़, नदी, जंगल की सुंदरता के साथ ही उस इलाके में आसानी से उपलब्ध अभ्रक और कोयले कोयला अभ्रक और कोयला खदानों का भी वर्णन इस चैप्टर में किया गया है, इस यात्रा वृत्तांत में। छोटा नागपुर, सबसे पहले तो छोटा नाग नागपुर के बारे में कामता प्रसाद सिंह बताए हैं कि छोटा नागपुर क्या है, स्वर्ग का एक टुकड़ा है। इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और आगे पढ़ते जाऊँगी, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलेगा मैं बोर्ड पर साथ साथ लिख भी दूँगी। तो कामता प्रसाद सिंह छोटा नागपुर को स्वर्ग का एक टुकड़ा कहे हैं। क्यों कहे हैं, क्यों बोले हैं, आप लोगों को पढ़ने पर पता चलेगा। क्योंकि ज़मीन में हरियाली, आकाश में नीलिमा। छोटा नागपुर अगर आप लोग घूमने जाते हैं तो देखिएगा जाकर छोटा नागपुर में ज़मीन में हरियाली है, आकाश में नीली नीलिमा, पग पग पर पहाड़ों को देखकर धरती भी उबड़ खाबड़ और ऊंची हो गई है। ठीक है, मतलब जगह जगह पर पहाड़ों को देखकर धरती भी क्या हो गई है, उबड़ खाबड़ और ऊंची ऊंची हो गई है। तीव्र धारा और गंदले पानी के साथ नदियाँ बलखाती बह रही हैं। ठीक है, एकदम तेज़ी से, तेज धारा के साथ, गंदले पानी के साथ नदियाँ बलखाती हुई बह रही हैं, जिन्होंने मैदानों की छाती चीरी है और पर्वतों का अंतर फोड़ा है। झाड़ी झुरमुट और पेड़ पौधों और लता गुल्मों के साथ जंगल अपनी जगह पर आबाद है, जिन्होंने जंगली जानवर को शरण दिया है। ठीक है, छोटा नागपुर में बहुत घना जंगल भी है और वो घना जंगल जो है वो जंगली जानवरों को शरण दिए हुए हैं। बेहतरीन सड़कें बेहतरीन सड़कें जिनके बनाने में ठेकेदारों को कम तरद्दुद और विभाग को कम व्यय पड़ा है, सांप की तरह भागी जा रही है और उन्हीं के साथ कुछ सवारी पर कुछ पैदल मुसाफिर भी द्रुत गति से चले जा रहे हैं। ठीक है, बेहतरीन सड़कें हैं, एकदम सांप की तरह दूर तक दिखाई दे रही हैं, लंबी भागती हुई। ठीक है, और उन्हीं सड़कों पर कुछ सवारी पैदल जा रहे हैं तो कोई गाड़ी पर बैठकर जा रहे हैं। ठीक है, धरती पर आदिवासी का नृत्य हो रहा है और आसमान में बादल आँख मिचौनी खेल रहे हैं। धरती पर आदिवासियों का नृत्य हो रहा है। अब मैं आप लोगों को बताई hundroo ka jalprapat ये आदिवासी संस्कृति की विशेषता उभारता है, यानी कि इस चैप्टर में आदिवासी संस्कृति को ही बताया गया है, दिखाया उभारा गया है। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि छोटा नागपुर में धरती पर आदिवासियों का नृत्य हो रहा है और आसमान में बादल जो है ना आँख मिचौनी खेल रहे हैं। जन जन के कंठ, नृत्य मतलब समझते हैं डांस, यानी कि आदिवासियों, आदिवासी जितने भी हैं ना आदिवासी लोग, वो जंगल में क्या कर रहे हैं, नृत्य कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं। ऊपर आसमान में बादल आँख मिचौनी खेल रहा है, यानी कि बादल इधर से उधर जा रहा है, ठीक है। चलते हुए आप लोग बादल को देखे हैं ना आसमान में। जन जन के कंठ से मादक गीतों की सृष्टि हो रही है, जिनसे पहाड़ और मैदान गूंज रहे हैं। जंगली जानवरों की आवाज़ के साथ जंगल का कोना कोना बोल रहा है। विचित्र विचित्र पक्षियों की चहकन से पेड़ों की शाखा गुलजार है। ये सारा क्वालिटी है और इसी वजह से कामता प्रसाद सिंह जो है ना छोटा नागपुर को स्वर्ग का एक टुकड़ा कहे हैं। स्वर्ग हो जाता है हिंदी और उर्दू बोल सकते हैं जन्नत, ठीक है। तो सुंदर जन जलवायु, मनहरण वातावरण, मनहरण वातावरण, सुंदर जलवायु है, मनहरण वातावरण है। हवा धीरे धीरे डोलती है तो अपने साथ फूलों की सुरभि बिखेरती चली जाती है। बादल धीरे धीरे बरसते हैं तो उनसे स्वस्थ शरीर और सुंदर स्वास्थ्य का वरदान मिलता है। नदियाँ कल कल छल छल स्वर में बहती हैं तो किनारे पर के रहने वाले को अमृत बांटती जाती है। झरने सतत झर झर कर आँखों को तरी तथा नमी कल्पना को सुंदर खुराक, चित्त को स्वच्छता और पवित्रता प्रदान करते हैं। खानों में कोयला और अबरक, जंगल में तरह तरह की लकड़ी, फूल फुंगियों पर नाचती तितलियाँ, फल भार से झुक रहे झुके जा रहे पेड़, शोभा संपन्न अवर्णीय घाटियाँ, सुषमा की दर्शनीय नदियाँ, हरितिमावले मनमोहक मैदान, मन पर जादू जैसा असर करने वाला पर्वत, मस्त निवासी, इन सब के साथ यह छोटा नागपुर है। ये सारा क्वालिटी है छोटा नागपुर के अंतर्गत। क्या क्या है? तो कोयला और अबरक का खाद खाद्यान्न है, जंगल में तरह तरह की लकड़ी है, फूल फुंगियों पर नाचती हुई तितलियाँ दिखाई दे रही हैं, फल भार से, फल के भार की वजह से पेड़ जो है ना वो झुकते जा रहे हैं। वहाँ की अवर्णीय घाटियाँ यानी कि पहाड़ घाटियाँ वगैरह बहुत बड़ी बड़ी, सुषमा की दर्शनीय नदियाँ, नदियाँ, मनमोहक मैदान, ये सब कुछ मन पर जादू कर देने वाला, मन पर जादू जैसा असर कर देने वाला पर्वत और वहाँ के निवासी, रहने वाले लोग, आदिवासी जो हैं सभी, ये सब क्या है? ये सब छोटा नागपुर के एक शोभा है, आप बोल सकते हैं शोभा, जिसके वजह से छोटा नागपुर को कामता प्रसाद सिंह स्वर्ग का एक टुकड़ा कहे हैं। एक और पृथ्वी अपने कोष को उगल रही है तो वह कोयला बनकर लोगों के घरों में सोना ला रहा है। एक और पृथ्वी अपनी चमक दमक का प्रदर्शन कर रहा है तो वह अबरक बनाकर दुनिया का श्रृंगार कर रही है। अपने निरंतर संघर्ष से नदियाँ पत्थरों को खरीद खरीद कर एक नवीन आकार में प्रस्तुत कर रही है तो उसे लोग श्वेत शालिग्राम कहकर पूजते हैं। पत्थरों से करुणा की धारा झड़ रही है और जिसे लोग झरना कहकर विस्मृति भाव से देखते हैं, ठीक है, विस्मित भाव से देखते हैं। इस छोटा नागपुर में कई दर्शनीय झरने हैं। छोटा नागपुर में बहुत सारे झरने हैं, बहुत सारे झरने।
लेकिन इसमें जो खास जो है ना वो हुंडरू का झरना है। जलप्रपात मतलब क्या होता है, झरना, ठीक, जलप्रपात। तो इसी छोटा नागपुर में क्या है, हुंडरू का झरना है जो कि बहुत ही निराला है। मैं जब भी रांची गया हुंडरू देखने ज़रूर जाता हूँ। कामता प्रसाद सिंह लिख रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं जब भी भी हुंडरू गया हूँ ना, तो हुंडरू हुंडरू मैं बोल रही हूँ, जब भी भी मैं रांची जाता हूँ, क्योंकि रांची क्या है, रांची में छोटा नागपुर है, छोटा नागपुर में हुंडरू, ठीक है। तो कामता प्रसाद सिंह कह रहे हैं कि मैं जब भी भी रांची जाता हूँ तो hundroo ka jalprapat देखने के लिए ज़रूर जाता हूँ। यह झरना है जिसने मेरे मन प्राण पर जादू किया है। ये हुंडरू का झरना यानी कि जो जलप्रपात है, इसने मेरे मन और प्राण पर क्या कर दिया है, जादू सा कर दिया है। यह झरना है जिसकी स्मृति भूलती नहीं, यह झरना है जिसके बारे में लिखते हुए मैं आघाता नहीं। बोल रहे हैं कि कामता प्रसाद सिंह कि ये ऐसा झरना है जिसकी स्मृति भूलती नहीं, मतलब जिसको मैं भुला नहीं सकता। बार बार जो है ना इसकी मेमोरी, इसकी आप बोल सकते हैं स्मृति हमारे दिमाग में आती ही रहती है। ये एक ऐसा झरना है जिसके बारे में लिखते हुए मैं अघाता नहीं हूँ, कितना भी लिख दूँ कम ही है। रांची से पुरुलिया सड़क पर चौदह मील जाने के बाद एक सड़क मिलती है। अब देखिए हुंडरू किधर है, ये रास्ता बताए हैं कामता प्रसाद सिंह कि रांची से पुरुलिया वाली सड़क पर चौदह मील जाने के बाद एक सड़क मिलती है जिसे हुंडरू पहुंचते हैं, जिससे क्या कहाँ पहुंचते हैं, हुंडरू पहुंचते हैं। और पुरुलिया रोड से उसकी दूरी कितनी मील है, तो तेरह मील। पुरुलिया रोड से, यहाँ पर लिख भी दे रही हूँ, पुरुलिया रोड से, पुरुलिया रोड से हुंडरू की दूरी कितनी मील है, पुरुलिया रोड से हुंडरू की दूरी, एक मिनट, पुरुलिया रोड से उसकी दूरी, पुरुलिया रोड से तेरह मील दूरी है, तेरह मील, ठीक है, ये हो गया। देखिए रांची से पुरुलिया वाली सड़क पर चौदह मील जाने के बाद एक सड़क मिलती है जिससे हम लोग हुंडरू पहुंचते हैं। रांची से आ जाइए कितना, चौदह मील पैदल चल के या फिर जिस चीज़ से भी आना है आप लोग को आ जाइए, तो पुरुलिया रोड मिलेगा और वहाँ से जो है ना हुंडरू तेरह मील दूर है। लेकिन अगर बात करें डायरेक्ट रांची से कितना मील दूर है हुंडरू, तो सत्ताईस मील दूर है, ठीक है। तो रांची से आ जाइए चौदह मील चलकर पुरुलिया रोड, और पुरुलिया रोड से तेरह मील दूरी पर है हुंडरू, चले जाइए। या फिर अगर आप डायरेक्ट जाना चाहते हैं रांची से डायरेक्ट हुंडरू तो सत्ताईस मील, इस तरह से भी तो सत्ताईस मील हो जा रहा है ना। रांची से चौदह मील जाइए पुरुलिया रोड, और फिर पुरुलिया रोड से तेरह मील चले जाइए हुंडरू पहुंच जाएंगे, तो चौदह तेरह कितना होता है सत्ताईस, तो वही रांची से हुंडरू सत्ताईस मील दूर है, ठीक है। महात्मा गांधी ने कहा है कि साध्य की पवित्रता एक महत्ता तभी है, साध्य की पवित्रता एवं महत्ता तभी है जब उसका साधन भी महान हो।
किसी भी लक्ष्य की पवित्रता और उसकी महानता तभी बढ़ जाती है जब उस लक्ष्य तक पहुंचने का जो रास्ता है ना, वो भी उस लक्ष्य के जैसा ही खूबसूरत हो। महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग मार्ग भी क्या होना चाहिए, रास्ता भी महान होना चाहिए। जिस तरह मतलब हुंडरू का झरना है ना जितना खूबसूरत, उसी तरह उसका मार्ग यानी कि रास्ता भी है। और महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग भी यानी कि रास्ता भी महान होना चाहिए। और जैसा हुंडरू का झरना है वैसा ही उसका मार्ग यानी कि रास्ता। रांची से चलने वाले मुसाफिर को झरना पहुंचने तक ऐसे ऐसे सुंदर मैदान मिलते हैं। अब ये रास्ता के बारे में बात कर रहे हैं, रास्ता किस तरह का है, हुंडरू तक पहुंचने का जो रास्ता है, रास्ता के बारे में उसकी क्वालिटी बताए हैं कि किस तरह का रास्ता है, क्या क्या देखने को मिलता है। वही लिख रहे हैं कि रांची से चलने वाले मुसाफिर को झरना पहुंचने तक यानी कि हुंडरू तक, हुंडरू के झरने तक पहुंचने तक ऐसे सुंदर मैदान मिलते हैं कि वहाँ थोड़ी देर ठहर कर टहलने की इच्छा होती है। ऐसे जंगल दिखाई पड़ते हैं जिनकी विभीषिका से शायद बाघ को भी डर लगता हो। मतलब ऐसे ऐसे जंगल दिखाई देते हैं, इतना घना जंगल और डरावना कि जिसे देखकर बाघ को भी शायद डर लग जाए, ठीक है। और बीच बीच में पहाड़ी, उस पर झाड़ी, बीच बीच में पहाड़ी और उस पर झाड़ी, सब दर्शनीय, सब वर्णीय। चूँकि महीना अगस्त का था इसलिए धान की क्यारी भी नयारी हरियाली थी। बोल रहे हैं कि मैं अगस्त के महीने में गया था और धान की क्यारी भी नयारी हरियाली थी। बलखाती सड़क जिस पर चलने में आनंद आए, पथरीली ज़मीन एवं पत्थर की पत्थर की छाती चीरकर बहने वाली पतली नदी जिसके जिसको देखने में आनंद आए, पेड़ों पर चहकती चिड़िया जिनकी चहक सुनने में आनंद आए, सब मिलकर आनंद को कई गुणा बढ़ा देते हैं। यानी कि ये जितना भी दृश्य है ना, सभी मिलकर इस आनंद को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं, कई गुना बढ़ा देते हैं। हवाओं डोल हवाएं हवाओं की वजह से हवाएं डोल रही हैं, ठीक है, हवाएं डोल रही थी जैसे सलाह लेकर डोल रही हो। मतलब हवाएं ऐसे चल रही थी ना जैसे कि हमसे परमिशन लेकर डोल रही हो, मतलब हवाएं चल रही हो, एकदम धीमा मधुर सा हवा, एकदम छोटा नागपुर के निवासी सादगी के अवतार और गरीबी की मूर्ति जिनकी रहन सहन में शत प्रतिशत कला बसती है। मार्ग में यो खड़े थे जैसे मेरा स्वागत कर रहे हों। छोटा नागपुर के निवासी जो है ना, सादगी के अवतार थे और वहाँ पर मूर्ति बनी हुई थी, इस तरह की मूर्ति जैसे कि जैसे ही मैं रास्ते से जा रहा था ऐसा लग रहा हो कि वो मूर्ति हमारा स्वागत कर रहे हैं, वेलकम कर रहे हो। मकई के पौधे कहीं कहीं अगल बगल में यूँ लहरा रहे थे जैसे यहाँ जैसे यहाँ वालों की किस्मत लहरा रही हो। इस प्रकार मार्गदर्शन का आनंद लेते हुए हम हुंडरू के पास पहुँचे और इस इस तरह कामता प्रसाद जी सिंह जो है ना वो मार्गदर्शन यानी कि रास्ता का आनंद लेते हुए हुंडरू के पास पहुँचे। एक बार मन ही मन मैंने झरने को प्रणाम किया। मन ही मन हुंडरू के जलप्रपात यानी कि हुंडरू के झरने को कामता प्रसाद सिंह प्रणाम किए और पहाड़ पर पानी की यह अजीब लीला है जिसकी मुकाबला न रामलीला करे न रासलीला। बोला जा रहा है कि पहाड़ पर पानी की अजीब सी लीला है जिसका मुकाबला न रामलीला कर सकता है और न ही रासलीला। पानी का इस प्रकार उछलना, कूदना, घूमना, धूम मचाना और इसकी यह आवाज़ जैसे दस पाँच हाथी एक बार चिंघाड़ रहे हों, जैसे दस पाँच ट्रेन के इंजन एक साथ आवाज़ कर रहे हों, जैसे एक साथ कई हवाई जहाज़ चक्कर काट रहे हों, या जैसे कई सहस्र नाग एक बार फन फैलाकर फुफकार रहे हों। पहुँचने के साथ यात्री के कानों में ऐसी ही आवाज़ पड़ती है। किस तरह की आवाज़ पड़ती है? जैसे कि दस पाँच हाथी जो है ना एक साथ चिंघाड़ रहे हों, दस पाँच ट्रेन का इंजन जो है ना एक साथ आवाज़ कर रहे हों, मतलब बहुत तेज़ आवाज़ सुनाई देती है हुंडरू के झरने की। और अब झरना देखने लगा, hundroo ka jalprapat देखने के लिए गए थे तो कामता प्रसाद सिंह ये सब बता रहे हैं और बोल रहे हैं कि अब मैं हुंडरू का झरना देखने लगा और वातावरण की पवित्रता ऐसी कि मालूम होता है मानो हम देवलोक के समीप पहुंच गए हैं। वातावरण की इतनी पवित्रता कि ऐसा लग रहा था कि मानो कि हम देवलोक पहुंच गए हों। है क्या यह? युग युग से पानी का आघात है, पत्थर की बर्दाश्त है और यूँ एक प्रकार से यह पत्थर की क्षमता का प्रदर्शन है। पर एक पत्थर ऐसा भी है जिसकी छाती को चीर कर पानी निकलता है। यूँ एक प्रकार से यह जल की क्षमता का प्रदर्शन है जिसके सामने पत्थर भी मात है। हाँ, पत्थर मात है करुणा के सामने, प्रेम के सामने, जिस, जिसके अपार बल के स्वरूप पत्थर की छाती से धारा फूटती है और पत्थर की आंख से आंसू निकलते हैं और पत्थर का कलेजा पिघल जाता है। वहाँ पर एक ऐसा पत्थर है जिसके छाती को चीर कर क्या पानी निकलता है। शायद इससे पता चलता है कि पानी जो है ना पत्थर को मात दे दिया है और ऐसा लग रहा है कि पत्थर की आंख से आंसू निकल रहा हो। पहाड़ पर नदी का यह खेल है। यह नदी है स्वर्ण रेखा जिसके उद्गम स्थान से 50 मील आगे आकर हुंडरू का यह झरना है। ठीक है, ये जो नदी है, नदी के यह नदी है स्वर्ण रेखा जिसके उद्गम स्थान से, देखिए नदी के उद्गम स्थान से जहाँ से नदी स्टार्ट हो रहा है उससे 50 मील आगे हुंडरू का यह झरना है। स्वर्ण रेखा नदी रांची, धनबाद, सिंहभूम एवं बालासोर जिलों से होकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। याद रखिएगा ये जो स्वर्ण रेखा नदी है ये कहाँ से होकर गुजरती है? रांची, धनबाद, सिंहभूम एवं बालासोर जिलों से होकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। स्वर्ण रेखा नदी, स्वर्ण, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है और नहीं तो सब्जेक्टिव में पूछ देगा। स्वर्ण रेखा नदी कहाँ जाकर गिर, गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, लेकिन कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है? तो स्वर्ण रेखा नदी रांची, धनबाद, सिंहभूम और बालासोर जिलों से होकर बंगाल की खाड़ी में गुजरती है। तो रांची, धनबाद, सिंहभूम और बालासोर जिलों से होकर गुजरती है ये स्वर्ण रेखा नदी। और इसी के उद्गम स्थान से जहाँ से ये स्टार्ट होती है उसी से 50 मील आगे हुंडरू का झरना है। ठीक है, नदी जहाँ पहाड़ को, इसको 50 मील लिख दे रही हूँ, इसके 50 मील आगे हुंडरू का झरना है, 50 मील आगे।
क्या है? हुंडरू का झरना। चलिए आगे देखिए क्या लिखा गया है। नदी जहाँ पहाड़ को पार करने की चेष्टा में पहाड़ पर चढ़ती है वहाँ वहाँ पानी की कई धाराएं हो जाती हैं और जब सबकी सब धाराएं एक होकर पहाड़ से नीचे गिरती हैं, एक विचित्र दृश्य दिखाई देता है। यही झरना है जिसकी ऊंचाई दो सौ तिरालीस फुट है और उजला पानी ऐसा प्रतीत होता है कि पानी के चक्कर और भौर में पिसकर पत्थर का सफ़ेद चूर्ण गिर रहा हो। कभी ऐसा भी मालूम होता है कि रुई धुनने वाला अपनी धुनकी पर कई धुनकर ऊंचे बैठा हुआ गले को नीचे गिरा रहा हो। और बचपन में हवा की मिठाई लेकर फेरी वाला आता था तो उसका रंग लाल होता था, प्रतीत होता है वैसा ही, लेकिन उजले रंग की हवा की मिठाई लेकर पर्वत आज स्वयं फेरी देने निकला है। और कहीं कहीं बीच बीच में चट्टान पर जब प्रबल धारा गिरती है तो संघर्ष से इंद्रधनुष जैसा रंग उत्पन्न होता है। जान पड़ता है कि सतरंगा पानी हवा में उड़कर विलीन हो रहा है और यहाँ में उड़न उड़ता इंद्रधनुष फरफरा रहा है। देखिए हुंडरू के जलप्रपात यानी कि झरने की जो ऊंचाई है ना वो कितनी है? दो सौ तिरालीस फुट। कितना है? दो सौ तिरालीस फुट। अब दो सौ तिरालीस फुट से जब नीचे गिरेगा पानी तो आप ज़रा सोचिए कि पत्थर से टकरा कर उससे जो फुहारे निकलेंगे वो रुई के समान ही ना होंगे। ऐसा लग रहा हो कि कोई धुनिया जो है ना धुन अपने रुई को धुन रहा है, धुन की रुई को धुन रहा है, उससे छोटे छोटे जो निकलते हैं ना कण उसके जैसा लग रहा है, छोटे छोटे फुहारे जैसा दिख रहा है। तो वही उसी दृश्य को कामता प्रसाद सिंह लिखकर यहाँ पर प्रदर्शित किए हैं। चारों ओर जंगल और पहाड़ के बीच में प्रकृति की यह लीलास्थली है। झरना के एक ओर का जंगल रांची में है और एक ओर का जंगल हजारीबाग में है। हुंडरू के हुंडरू का जो झरना है इसके एक ओर का जंगल कहाँ है? रांची में, और दूसरे ओर का जंगल हजारीबाग में, और बीच में झरना बह रहा है। मानो उसका यह संदेश हो कि वह सबके लिए है, सबका कल्याण उसका उद्देश्य है। वह न रांची का है और न हजारीबाग का, बल्कि सबका है। ठीक है। बड़े झरने की बगल में एक इंच, एक इंच बड़े झरने की, जहाँ पर हुंडरू का झरना है ना, हुंडरू का झरना, उसी के बगल में एक इंच मोटी एक पानी की धारा ऊपर से नीचे धीरे धीरे पत्थरों पर से उतर रही है, जैसे महादेव जी पर कोई भक्त दूध चढ़ा रहा हो। नीचे जहाँ घंघोर धारा गिरती है वहाँ पानी करीब बीस फुट ऊपर उछलता है। लगता है कि पत्थर को चीर कर आने वाला पानी का स्वागत करने और उन्हें कंठार पहनाने के लिए नीचे थे पानी ऊपर दौड़ता है। देखिए दो सौ तिरालीस फुट से जब पानी नीचे गिरेगा तो पत्थर से टकराकर फिर ऊपर कितना उठता है? बीस फीट। बीस फीट याद रखिएगा। दो सौ तिरालीस फुट से टकराकर फिर उठता है बीस फीट और फिर नीचे गिरता है, सोचिए। और इसी हुंडरू के झरना के बगल में एक इंच मोटा पानी का धारा बह रहा है, मतलब ऊपर से नीचे की ओर, ऐसा लग रहा हो कि महादेव जी के ऊपर कोई भक्त दूध चढ़ा रहा हो। मेरे मित्र कहते हैं कि शिवाजी की शिव जी की बारात शायद इस राह से गुजरी थी। कामता प्रसाद सिंह जो है ना वो कह रहे हैं कि मेरा मित्र कहता था कि शिवाजी की, शिवाजी मैं बार बार बोल रही हूँ, शिव जी, शिव जी की बारात जो है ना शायद इसी राह से होकर गुजरी थी। उसका स्वागत करने को पर्वत ने इस गुलाब पाश का प्रबंध किया था। वही गुलाब पाश शाश्वत होकर अभी भी झरझर कर रहा है। ऐसा उनका मित्र कहता था कि शिव जी का, शिव जी जो है ना इस राह से गुजरे थे तो उनका स्वागत करने के लिए गुलाब पाश का प्रबंध पर्वत ने किया था और वही गुलाब पाश जो है ना शाश्वत होकर अभी भी क्या कर रहा है, झरझर कर रहा है। स्वयं झरने से भी ज़्यादा खूबसूरत मालूम होता है झरने के आगे की घाटी का दृश्य। झरने से भी ज़्यादा खूबसूरत मालूम होता है झरने के आगे की घाटी का दृश्य। पहाड़ों के बीच एक पतली सी नदी बहती जा रही है, जाती है जैसे थर्मामीटर में एक पतला पारा हो, ठीक है। पहाड़ों के बीच एक पतली सी नदी बहती जाती है जैसे थर्मामीटर में एक पतला पारा होता है ना, बिल्कुल उसी तरह। आगे भी एक पहाड़ मालूम होता है, ज्ञात होता है पहाड़ नदी को ललकार रहा है कि यदि यहाँ से तुम किसी प्रकार पार होकर मेरे आगे जा सको तो जानो। यहाँ पर नदी यो दिखाई देता है जैसे कोई नदी के इर्द गिर्द पत्थरों का अंबार लगाकर उस पर झाड़ी उगाई गई हो। प्रकृति या परमात्मा ने अपने हाथ से यह सब किया होगा, अन्यथा मनुष्य जाति में इतनी सामर्थ्य कहाँ। बोल रहे हैं कि ये सब प्रकृति ने किया, ऊपर वाले ने किया। वैसे तो मनुष्य में इतनी मतलब सामर्थ्य कहाँ कि इतना सब कुछ कर दे। सैकड़ों वर्षों में भी मानव के प्रयत्नों से शोभा के इस विशाल वैभव की सृष्टि कठिन है। सैकड़ों सालों तक अगर इंसान मेहनत करते रह जाए इस तरह का दृश्य मतलब बनाने के लिए अपने हाथों से, तो वो बहुत ज़्यादा कठिन है। मतलब ऊपर वाले का बनाया हुआ जो प्राकृतिक होता है वो प्राकृतिक ही होता है। पहाड़ के ऊपर से एक पतली सी पगडंडी नीचे गई है और उसके सहारे हम भी कई बार नीचे गए हैं। नीचे जाकर हम अनिमेष कुछ देर तक इस शोभा से अपनी आंखों की प्यास बुझाते रहे हैं। यह शोभा एक छटा और यह दृश्य, इतना बड़ा प्रपात जहाँ दो सौ तिरालीस फुट से पानी नीचे गिरता है, बीच बीच में चट्टानों की वजह से हुंडरू की शोभा बिखर जाती है। पानी कुछ पीलापन लिए हुए है और यूँ सरसता हर हरहराता गिरता है कि कुछ भयंकर मालूम पड़ता है। पानी थोड़ा सा, पानी में क्या है, पीलापन है, हल्का सा पानी पीला नहीं होता उस तरह है, और हर हरहराता सरसराता हुआ बह रहा है, गिर रहा है और भयंकर मालूम पड़ता है। जिन्होंने जोनों में यहाँ पानी गिरता है बिल्कुल सफ़ेद है और यह भयंकरता भी उसमें नहीं है, वह माधुर्य और कोमलता से ओत प्रोत जान पड़ता है। यहाँ का पानी निरंतर संघर्ष के साथ चट्टान पर गिरता हुआ मानो आग की सृष्टि करता है, जिसका धुआं बराबर ऊपर उठता रहता है। हुंडरू का पानी कहीं सांप की तरह चक्कर काटता है, कहीं हिरण हरिण की तरह छलांग भरता है और कहीं बाघ की तरह गरजता हुआ नीचे गिरता है। सारा पानी एक जगह सिमट कर जहाँ नीचे गिरता है उस जगह इसका रूप बहुत विशाल और भयंकर हो गया है। ये जो हुंडरू का पानी जहाँ पर गिरता है ना, और मतलब जितना भी पानी गिरता है वो एक जगह जाकर, मतलब एक जगह जहाँ पर इकट्ठा होता है, सारा सारा का सारा पानी जहाँ पर जाता है वहाँ का स्थान जो है ना बहुत विशाल और भयंकर हो गया है। उस जगह हाथी भी जाए तो धारा के साथ कहाँ चला जाए इसका पता मिलना मुश्किल है। मतलब बहुत ज़्यादा भयंकर, जहाँ पर सारा पानी जो है ना एक साथ बहता है वहाँ पर की बात हो रही है। इसके बाद धीरे धीरे मंथर गति से इसका पानी नदी के रूप में, जिसको देखने के लिए दिन रात दर्शन दर्शनार्थियों का तांता लगा रहता है। यहाँ डिस्ट्रिक्ट बोर्ड की ओर से एक बंगला बनवा दिया गया है। वहाँ वहीं पर हुंडरू में ही क्या कर दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड की तरफ से एक बंगला बनवा दिया गया है, लेकिन खाने पीने का सामान वहाँ पर नहीं है, खाने पीने का अभाव है। हुंडरू का प्रपात की भीड़ और चीज़ों का अभाव देखकर ख्याल जो है ना, ख्याल आया कि यहाँ के लोग सचमुच अव्यवहारिक हैं। यहाँ अगर किसी दूसरे जगह में ऐसा झरना होता तो वहाँ के लोग इसके पास दुकान वगैरह सजाकर अपने लिए आए और दूसरों के लिए सुविधा की व्यवस्था कर लेते। अगर यही झरना दूसरे जगह रहता तो दूसरे लोग जो है ना वो क्या करते, अपना आय यानी कि पैसा कमाने के लिए दुकान वगैरह लगा देते खाने पीने की या फिर खिलौने की, और उसके बाद से और दूसरों की भी इस तरह आसानी, वो लोग भी आसानी से खा लेते। लेकिन यहाँ के लोग क्या हैं, अव्यवहारिक हैं, थोड़े सीधे साधे टाइप के हैं। धन्य हुंडरू, क्या बोल रहे हैं, धन्य हो हुंडरू, किस युग से किसी महाकवि की वाणी, किस संगीत की स्वर लहरी और किस प्रेम की रुदन ध्वनि से पिघल कर यह पाषाण बह रहा है। मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से, खूबसूरत तरीके से हुंडरू के झरना की विशेषता बताए हैं और तारीफ़ किए हैं। यहाँ दो तरह के पत्थर देखने में आए, वहाँ पर दो तरह के पत्थर दिखाई दिए कामता प्रसाद सिंह को। एक वह पत्थर है जिसका अंतर फोड़कर विशाल झरना झर रहा है, और एक वह भी पत्थर है जिस पर न जाने किस युग से पानी की यह धारा गिर रही है और वह जरा भी विचलित नहीं होता, ज्यों का त्यों खड़ा रहता है और घिसता भी नहीं है, धसता धसता भी नहीं है और खिसकता भी नहीं है। वो ना तो वो घिसता है, ना ही धसता है और ना ही खिसकता है। मतलब दो सौ तिरालीस फीट से ऊंचा नीचे जिस पत्थर पर पानी गिरता है वो पत्थर जो है ना वो घिसता भी नहीं है, ना ही धसता है और ना ही खिसकता है। सोचिए, ये सब प्रकृति का then है। दो सौ तिरालीस फुट का यह प्रपात निराला है, सुंदरता यहाँ साकार हो गई है और वर्णन शक्ति को यहाँ और भाव की कमी हो गई है। विचित्र शोभा है जो कभी पुरानी नहीं पड़ती और धन्य प्रपात है जो सदा एक सा बह रहा है। अविरल और अविचल दोनों का उदाहरण यहाँ एक बार में ही उपस्थित है। वही बोल रहे हैं कि ये प्रपात दो सौ तिरालीस फुट का निराला है, यहाँ की सुंदरता जो है साकार हो गई है। मैं यहाँ पर आकर धन्य हो जाता हूँ। दानी दान करता है तो गुमान करता है, पर युग युग से न जाने कितना पानी या पहाड़ दान कर चुका है, पर इसको कोई अभिमान नहीं है। दानी दान करता है तो गुमान करता है, अपने आप पर गुमान करने लगता है, अपने आप को जतलाने लगता है कि हाँ हम दान किए हैं। लेकिन युग युग से, कई युगों से ये हुंडरू का झरना पानी दान कर रहा है तो इसको अपने आप पर अभिमान नहीं है। तो इसी तरह इंसान को भी होना चाहिए, कितना भी कुछ भी किसी को दे दो, कितना भी कुछ दान कर दो, अपने आप पर गुमान और अभिमान नहीं करना चाहिए, जतलाना नहीं चाहिए कि ना हम दिए हैं। ऐसे बहुत सारे लोगों को मैं देखी हूँ, दान कर देते हैं उसके बाद से जतलाते भी, अपनी तारीफ़ भी करवाते हैं। ला कर कुछ दे दिए उसके बाद से तारीफ़ करवाएंगे, मैं लाया हूँ तो तारीफ़ करो, या फिर मैं लाई हूँ तो तारीफ़ करो, तारीफ़ होना चाहिए ना। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो अपनी तारीफ़ के भूखे रहते हैं, ठीक है, अपने आप पर अभिमान और गुमान करने वाले। लेकिन सोचिए ये पहाड़ है और इसको अपने आप पर कोई गुमान या अभिमान नहीं है, और इसकी जो आप बोल सकते हैं इसकी श्रेष्ठता इसी वजह से है।
हर इंसान को इसी तरह होना चाहिए, दान करने के बाद गुमान नहीं करना चाहिए। अंधे आवाज़ सुन ले तो प्रवाह का अंदाज़ लगा ले और बहरे प्रवाह देख ले तो आवाज़ का अंदाज़ लगा ले। बोला जाए कि अगर अंधे आवाज़ को सुन ले, अगर कोई अंधा है और आवाज़ के आवाज़ को सुन ले तो प्रवाह का अंदाज़ लगा ले, यानी कि कितना तेज़ी से धारा बह रही है उसका ये अंदाज़ा लगा लेगा कोई अंधा होगा तो। और अगर कोई बहरे प्रवाह देख ले तो आवाज़ का अंदाज़ लगा ले। अगर कोई बहरा है, आवाज़ को नहीं सुन सकता है और वो सिर्फ धारा को देख ले, प्रवाह को देख ले, तो वो आवाज़ का अंदाज़ा लगा सकता है। सोच रहे हैं, अगर उस हुंडरू के झरने के पास कोई अंधा चला गया जो देख नहीं सकता है, सिर्फ सुन सकता है, तो आवाज़ को सुनकर वो अंदाज़ा लगा सकता है कि कितना तेज़ पानी बह रहा होगा, कितना तेज़ी से प्रवाहित हो रहा होगा। और अगर कोई बहरा चला गया, वो सुन नहीं सकता है, सिर्फ देख सकता है, तो वो देख कर ये अंदाज़ा लगा सकता है कि कितना तेज़ इसका आवाज़ होगा। ठीक है, आगे बढ़िए। समुद्र गंभीरता के लिए प्रसिद्ध है तो यह हुंडरू अपनी चपलता के चलते मशहूर है। समुद्र जो है ना गंभीरता के लिए प्रसिद्ध है तो ये हुंडरू अपनी चपलता के लिए मशहूर है। और किंवदंती यह है कि कुछ इस हुंडरू से सात मील पर कुछ लोगों ने एक और प्रपात देखा है। देखिए, सात मील दूरी पर, सात मील की दूरी पर एक और प्रपात यानी कि झरना देखा गया है। ठीक है, कुछ लोगों का कहना है, मतलब कुछ लोग देखे हैं, जो इससे कई गुना बड़ा है, यानी कि हुंडरू से भी कई गुना बड़ा है। पर वहाँ जाने का रास्ता इतनी भीड़ और घंघोर और भयंकर है कि जंगल के उस भाग में पहुँच सकना दुश्वार है। अगर बात सही है तो जंगल विभाग को उसका ठीक पता लगाकर वहाँ तक मार्ग का निर्माण कर देना चाहिए, जिससे वह प्रपात भी जन, जनता के सामने आ सके। जो भी हो, हुंडरू दर्शनीय है, इसकी याद भूलने की नहीं। कितने दिन गुजर गए लेकिन पानी आंखों के सामने उसी प्रकार उछल कूद मचा रहा है और यहीं पर हो जाता है ख़त्म। सात मील आगे एक और हुंडरू का प्रपात लोगों के द्वारा देखा गया है, जो कि हुंडरू से सात मील आगे एक और प्रपात देखा देखा गया है जो कि हुंडरू से कई गुना बड़ा है। इस सरकार को उस पर जांच पड़ताल करना चाहिए और मार्ग निकाल देना चाहिए ताकि जनता भी जाकर वहाँ पर घूम सके। ठीक है, खैर जो भी हो, कामता प्रसाद सिंह कह रहे हैं कि ये जो हुंडरू का झरना है ये कभी भुला मैं नहीं सकता। उसकी जो मतलब दृश्य है ना, मेरी आंखों पर हमेशा दिखाई देती है, मेरे दिमाग में हमेशा रहता है। कल कल छल छल, ये जो झरना का कल कल छल छल करना, उछल कूद करना, ये सब हमारी आंखों में स्पष्ट दिखाई देता है। ठीक है, यहाँ पर फाइनली आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट हो गया। कोई भी कंफ्यूजन हो लिखकर कमेंट में बता लीजिएगा। बाकी जितना भी पॉइंट आप लोगों के बुक में दिया गया था, हर एक पॉइंट को मैं आप लोग को पढ़कर बता दिया। अब आप लोग सोचिए, इस चैप्टर से कोई भी एक पॉइंट छूटा नहीं छूटा, हर एक पॉइंट मैं पढ़कर बता दी। कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग हंड्रेड परसेंट करेक्ट बनाकर आइएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं तो ज़रूर शेयर कर दीजिए, लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ समझ में आता है तो देखिए लाइक करके ही जाएँ, लाइक कर दे, शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।